यदि दोस्तों आप बिजनेस कंपनी के रिटेलर है या फिर आने वाले समय के अंदर बिजनेस कंपनी के रिटेलर बनने वाले हैं तो यहाँ पे ये वीडियो देख के उसके बाद ही रिटेलर बनिएगा, क्योंकि बिजनेस कंपनी जो है सबसे बड़ा फ्रॉड आपके साथ कर सकती है। दोस्तों जैसा मेरे साथ हुआ है वैसा आपके साथ ना हो, इसलिए जो है आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आपको बता दूँ बिजनेस कंपनी के अंदर आपको बता दूँ ईपीएस सर्विस है, ये मनी ट्रांसफर सर्विस है, रिचार्ज, बिल पेमेंट या फिर बैंक सीएसपी जैसी सर्विस है, ये बिजनेस कंपनी प्रोवाइड करती है। लेकिन ये बिजनेस कंपनी जो ये सर्विस प्रोवाइड तो करती है, लेकिन इनके बदले जो है यहाँ पे जो आपको कमीशन दिया जाता है या फिर किसी भी तरीके से जो है यहाँ पे आपको जो कमीशन या इंसेंटिव दिया जाता है, वो इंसेंटिव एक दिन वो वापस वसूल लेगी। एक ऐसी कंपनी है ये। आपको एपीएस सर्विस के ऊपर जैसे मान लो नौ हजार पांच सौ रुपए का मैंने यहाँ पे जो है एपीएस किया, इसके ऊपर मुझे नौ रुपए जो है कमीशन दिया गया। लेकिन आने वाले समय के अंदर जो नौ रुपए का कमीशन है वो मल्टीप्लाई कर दीजिए टेन से, मतलब आपको सौ रुपए भरने पड़ सकते हैं। मतलब नौ रुपए का सौ रुपए आपको जो है बिजनेस कंपनी को देना पड़ सकता है। जो आपने कमाया उससे दस गुना ज्यादा आपको कंपनी को देना पड़ सकता है। तो आपको बता दूं उससे पहले आप इस वीडियो को देखेंगे तो आप सतर्क हो जाएंगे। अब इसके अंदर एपीएस सर्विस है, यहाँ पे बैंक सीएसपी सर्विस है, लेकिन ये दोस्तों फ्रॉड कंपनी है। फ्रॉड कंपनी कैसे हो सकती है तो आपको बता दूं, जो मेरे साथ मेरे साथ और मेरे एक और रिटेलर जो उनके साथ भी एक ऐसी प्रॉब्लम हुई है। आपको बता दूं जो है यहाँ पे बिजनेस कंपनी है, बिना कारण बिना कारण के यहाँ पे जो है वॉलेट के वॉलेट को फ्रीज कर देती है, वॉलेट की डेबिट को फ्रीज कर देती है। वॉलेट के अंदर से पैसा डेबिट नहीं होगा, मतलब रिचार्ज को होल्ड कर देती है, बिल पेमेंट को होल्ड कर देती है, यहां तक एपीएस से जो अकाउंट के अंदर डिपॉजिट होता है वो होल्ड कर देती है। जबकि यहाँ पे एपीएस के अंदर विड्रॉ चालू रखती है, मतलब एपीएस से विड्रॉ आप कर सकते हैं, मतलब वॉलेट के अंदर पैसे ऐड हो सकते हैं, वॉलेट से किसी भी तरीके से पैसे जो है ट्रांसफर नहीं हो सकते, मतलब पैसे डेबिट नहीं हो सकते। ऐसा होल्ड लगा देती है बिना किसी वजह के, बिना किसी वजह के जो आपकी आईडी पर है ऐसा होल्ड लगा देती है। मेरा जो पेमेंट है वो नौ हजार पांच सौ रुपए का है, लेकिन मेरे एक साथी रिटेलर का जो पेमेंट है वो आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं आप साइड के अंदर, यहाँ पे जो है एक लाख पंद्रह हजार के करीब उसका जो है यहाँ पे पैसा बिजनेस कंपनी के वॉलेट के अंदर फंस चुका है। अब आपको दोस्तों बता दूं कि यहाँ पे दस पंद्रह दिन बाद में, मान लो बीस दिन हो चुके हैं मेरे इस पेमेंट के, बीस दिन बाद में जो ये पेमेंट है मेरे वॉलेट से है बिल्कुल डेबिट हो गया, मतलब अब वॉलेट के अंदर कुछ भी नहीं है, मेरे जीरो बैलेंस हो चुका है वॉलेट। तो मतलब वॉलेट से जो नौ हजार पांच सौ रुपए है वो मुझे बिना बताए, मेरी बिना परमिशन के जो है डेबिट कर दिए गए, बिना किसी कारण के। कारण क्या है? कारण कंपनी को फोन करते हैं तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर से कांटेक्ट करो, डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल करते हो तो डिस्ट्रीब्यूटर कहते हैं कंपनी से कांटेक्ट करो। तो यहाँ पे जो है बिजनेस कंपनी के अंदर यही चलता आ रहा है, मतलब आपका पैसा आपका पैसा सेफ नहीं है इसके अंदर। यदि दोस्तों आप एपीएस सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मैं ये रिकमेंड करूंगा कि बिजनेस कंपनी को बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। एपीएस सर्विस का आपका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो पे नियर बाई, स्पाइस मनी जैसी आइडिया आप यूज कर सकते हैं, जिसके अंदर आपका पैसा सेफ है। लेकिन इस जैसी कंपनी जो बिजनेस कंपनी, इसके अंदर आपका बिल्कुल भी पैसा सेफ नहीं है। मैं कहता हूँ बहुत घटिया कंपनी है ये, ये बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं देती है। इसके अंदर आपकी सर्विस मतलब जो आपको हेल्प चाहिए वो भी हेल्प नहीं मिलती है। आपको बता दूं जो मैं आपको यहाँ पे प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ, जो मेरा पैसा है वो यहाँ पे वॉलेट का यहाँ पे दिखा रहा है, जैसे वॉलेट का मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे अभी की तारीख में, आज ही की तारीख में जो है मेरा पैसा डेबिट हुआ है, मुझे बिना बताए, मतलब बिना बताए आपके अकाउंट से यहाँ पे किस तरह से पैसे निकाल देते तो फिर जो है गलत होगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पेमेंट है, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है, यहाँ पे रिमार्क के अंदर लिखा हुआ है विड्रॉ मनी बाय बिजनेस, मतलब यहाँ पे और रिमार्क कर सकते थे कि इस कारण वजह से जो आपका पैसा है वो निकाला गया है, मतलब कोई कारण भी नहीं है और जो मेरा पैसा है वो मतलब अब फ्रॉड है, मेरे साथ ये फ्रॉड ही हो गया है, मतलब इसकी कोई सुनवाई नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कारण, कारण कुछ नहीं बताया है। अब आरबीआई के अंदर कंप्लेन करें तो भी कारण क्या है, कारण कुछ है ही नहीं, ये विड्रॉ किया है कंपनी के द्वारा विड्रॉ किया गया है, तो कंपनी के अंदर फोन करते हो तो कोई कारण नहीं बता रहा है। तो मतलब ऐसा आपके साथ हो सकता है। वहां पे जैसे एक लाख पंद्रह हजार रुपए एक व्यक्ति के फंसे हुए हैं, एक रिटेलर के, तो उसकी हालत क्या हो गई होगी। यहाँ पे तो मान लो ये तो पंचानवे मतलब नौ हजार पांच सौ रुपए है, बाकी उसकी हालत क्या होगी। मतलब एक साइबर कैफे वाला, मतलब ई मित्र वाला है, उसके पास जैसे मान लो एक दिन का लाख रुपए जो है एक लाख रुपए एपीएस हो जाता है, इधर उधर हो जाता है, तो फिर वो कैसे सेटलमेंट करेगा, उसके पास इतना पैसा हो, उसके पास उतना ही पैसा होगा। तो आपको बता दूं, ऐसी कंपनियों के अंदर आपको बिल्कुल भी काम नहीं करना है। आप बहुत सारी कंपनियां मिलती है आपको, उसके अंदर आप कर सकते हैं। जैसे आपके पास सीएससी है तो आपको बता दूं सीएससी के अंदर डीजी पे आता है, डीजी पे से आप जो है एपीएस कर सकते हैं। एक भरोसेमंद कंपनी है, सरकारी तो है यार। यहाँ पे जो प्राइवेट कंपनियां हैं ये आपके ऊपर कुछ न कुछ यहाँ पे कॉज डाल देंगे, उसके बाद में ये कहेंगे ये हो गया ये हो गया। जैसे तो इस कंपनी के ऊपर, इस फ्रॉड के ऊपर एक डिटेल वीडियो आ रहा है, मतलब फेस टू फेस आपसे मिलेंगे, इस कंपनी के बारे में बताएंगे कि कंपनी किस तरीके से आपके साथ फ्रॉड कर सकती है। जैसे एक लाख पंद्रह हजार रुपए वाले रिटेलर के साथ क्या हुआ, मतलब अभी तक दस मतलब बीस दिन हो चुके हैं, अभी तक जो पैसा है उसका अभी तक नहीं आया, मतलब पैसा बिल्कुल तरीके खा गई है और यहाँ पे जो है खाने के बाद में पैसा देने का नाम तक नहीं ले रही है। कॉल कर रहे हो तो एक ही जवाब दे रही है कि डिस्ट्रीब्यूटर से बात करो, ये करो, ये बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है इसके अंदर। तो बिल्कुल भी पहले देख लीजिएगा इस वीडियो को, बिल्कुल भी आईडी मत लीजिएगा इसकी। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, इसके ऊपर एक डिटेल्स वीडियो आ रही है। थैंक यू, जय हिंद।